दोस्तों एक बार ये वीडियो में white diarrhoea को किस तरह से पहचानना है ये सिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये मुर्गी देखिए कितना वाइट कलर का मल करी है ये वाली मुर्गी, और इधर भी कुछ मुर्गियों को आई है, यहाँ पर भी दो मुर्गियाँ रहेंगे, इसका भी white diarrhoea के लक्षण दिखा दूंगा। White diarrhoea CRD ये दो में थोड़ा ही फ़र्क रहता है दोस्त। अभी तक अपने पास थोड़े बर्ड्स को सीआरडी आई थी, आई थी वो बर्ड्स को कम कर दिए, अभी दिखाऊंगा मैं वीडियो में वाइट कलर के बर्ड्स को। तो अभी ये बर्ड्स को डायरिया आई है, तो white diarrhoea, white diarrhoea और सीआरडी में क्या फ़र्क है? दो ऑलमोस्ट 90% सेम रहते हैं दोस्त, बट 10% ही डिफरेंट रहता है उसको इसको। White diarrhoea में खासकर क्या रहता है, मुर्गी का जो लेटरिन का हिस्सा रहता है वो हिस्से में पूरा उसका मल पूरा वाइट चिपक जाता है। तो अभी दिखाता हूँ, जैसे कि बकरियों में मोशंस कर लिए तो कैसे चिपकता है पैरों के लंबन, इसको भी सेम उसी तरह से चिपकता है। और यहाँ पर मुर्गी देखिए रुके रुके बिना गर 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 की आवाज़ करते रहती है, सांस लेते रहती है। तो ये white diarrhoea के लक्षण है दोस्त। हालांकि सीआरडी जैसे छींक रही है बार बार खच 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 छींक रही है, तो ऑलमोस्ट 90% लोग इसे सीआरडी ही बताएंगे। डॉक्टर के पास भी जाओगे तो आप सीआरडी ही बताएंगे, ताकि मैं वो पूरे सीआरडी आई सो बर्ड्स को ठीक कराऊं। बट वही सीआरडी के मेडिसिन ये बर्ड्स को भी डाली तो कम नहीं हुआ है, ताकि ये white diarrhoea है। सीआरडी जो बर्ड्स को आई थी वो कम हो गई है अपने पास। तो अभी ये देखिए white diarrhoea है इसका। तो अभी मैं एक मुर्गी को पकड़ता हूँ, पकड़कर उसका पीछे का हिस्सा देखिए किस तरह से वाइट कलर में पूरा चिपक गया है। तो एक बार ये एक, एक हरकत देख लीजिए, एक मतलब कि एक लक्षण देख लीजिए किस तरह से ये चिल्ला रही है, मतलब रुके नहीं जैसा। देखिए अभी मेन सीआरडी में भी होता है ये, सीआरडी प्लस white diarrhoea दो मिलकर भी हो सकते हैं ये दो बीमारियां, एक मुर्गी को दो तीन बीमारियां भी आ सकते हैं दोस्त एक ही बार। तो अभी इसको सीआरडी के भी लक्षण है, white diarrhoea के भी लक्षण है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, मॉर्निंग आप सीआरडी की दवा दे रहे हो तो नाइट में white diarrhoea का भी मेडिसिन दे सकते हो। अभी देखिए मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, अभी जाकर मैं मेडिसिन लाना पड़ेगा अभी जल्दी से, हैदराबाद शादनगर कहाँ मिलते हैं वहाँ पर जाकर प्रॉपर मेडिसिन लेके आऊँगा। बट ये वीडियो में आप देखिए white diarrhoea के लक्षण किस तरह से मुर्गी को पीछे चिपक जाता है, वाइट कलर का चिपकते रहता है, जैसे लूज लूज मोशंस होते हैं उसी तरह से। एक बार ये मुर्गी को पकड़ता हूँ मैं, पकड़ कर यहाँ पर देखिए हरा वाइट इस तरह से देखिए किस तरह से दिख रहा है आपको, इस तरह से white diarrhoea होती है दोस्त। ये हरा भी आ सकता है और वाइट भी आ सकता है, दो मिलकर इस तरह से मुर्गी के पेट के नीचे जो लेटरिन का हिस्सा रहता है पूरा चिपक जाता है दोस्त। ये white diarrhoea है। तो आपको दिखाया हूँ ये वीडियो में किस तरह से white diarrhoea हुआ है बर्ड्स को कहकर। अभी सीआरडी के बाजू में देखिए ये वाले बर्ड्स रहेंगे वाइट कलर के, ये ऑलमोस्ट ठीक हो गए। यहाँ पर देखिए ये मुर्गा और दो मुर्गियाँ भी रहेंगे वाइट कलर के। तो ये सीआरडी के कम हुए सो है और पूरा कम नहीं हुई है दोस्त को, थोड़ा सा है अभी भी। तो अभी white diarrhoea बीमार बर्ड्स को मैं अलग रखता हूँ। तो अभी और एक पार्टीशन नहीं है अपने पास, इसी से सबको मिलाकर रखना पड़ रहा है, मतलब सीआरडी के और white diarrhoea के। तो अभी क्या कर, ये वीडियो में क्या पता चल रहा है आपको, white diarrhoea किस तरह से होती है ये पहचानना बहुत ज़रूरी है दोस्त। और पहचान कर आप क्या करोगे, आपके पास सौ बर्ड्स है तो एक बर्ड white diarrhoea के लक्षण दिख रहे हैं, तुरंत उसे बाजू हटा देना है, बाजू सेपरेट रखना है। वो अगर से चले भी गए ना, बाकी के बर्ड्स सेफ हो जाएंगे आपके। नहीं तो उसी तरह से white diarrhoea भी नहीं पहचान सककर आप उसी में मिला दोगे ना, सारे बर्ड्स को बहुत घातक हानि पहुंचाएंगे दोस्त। ताकि अभी आप समझ सकते हो, बहुत सारे भाई मुझे कॉल्स कर कर या मैसेजेस कर कर कमेंट्स कर कर बोलते हैं, भाई हमारे पास white diarrhoea आई है, मतलब कि वो वाइट एकदम वाइट मोशंस कर ले रही है बर्ड, और एक दिन एक बार कल एक बर्ड कमज़ोर हुई थी, आज पाँच, मतलब कि ऐसे ही बोलते हैं, एक कल एक बर्ड मर गई है तो भाई हमारे पास फिर अगले ही दिन पाँच चले गए, तीस चले गए, पचास चले गए, पूरे के पूरे फार्म खाली हो गया है। अगर इस तरह के भी बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं, ताकि आपको क्यों जता रहा हूँ ये वीडियो में मैं, जब भी आपके फार्म में, आपके घर के पास हो जाए, फार्म के पास हो जाए, इस तरह की हरकत दिखाई दे रही है, नज़र दिखाई दे रही है आपको, तो फ़ौरन वो बर्ड को निकाल देना है दोस्तों, अलग रखना है, ताकि बाकी के बर्ड्स पूरे सेफ हो जाएंगे। कल के वीडियो में मैं मेडिसिन्स प्रॉपर तरीके से सब कुछ बताऊंगा, बस वो वीडियो आने के लिए आपको subscribe कर लेकर घंटी दबाना पड़ेगा। लाल कलर में subscribe दिख रहा है तो वो दबाकर बेल, बाजू की बेल आइकॉन की घंटी दबाकर ऑल कर दीजिए। बस कल का वीडियो का इंतज़ार करिए, कल मोस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, white diarrhoea full treatment live दिखाऊंगा। लाइव मतलब मैं लाइव आकर नहीं दिखाऊंगा, कोशिश करते हैं पहली बार कल लाइव भी आ जाते हैं, देखेंगे क्या होगा। तो कल का वीडियो बिल्कुल मिस मत होना।